दोस्तों अक्सर ऐसा कहा जाता है that history repeats itself और अगर हम stock market की बात करें तो ये तो हम सभी जानते हैं कि ये एक cyclical industry है कभी उपर जाती है, कभी नीचे जाती है, फिर उपर चली जाती है, फिर नीचे चली जाती है इसका मतलब history यहाँ पे तो repeat होती ही रहती है तो मेरे ख्याल से बहुत जरूरी हो जाता है कि हम ये stock market की पूरी history अच्छे से समझ लें तो ऐसे ही हम एक बहुत important stock market के history के chapter की बात करने वाले हैं, dot com bubble I am sure आपने इसके बारे में कभी न कभी जरूर सुना होगा लेकिन इस वीडियो में हम इसकी गहराई में जाने वाले हैं अगर मैं आपसे कुछ facts की बात करूँ, तो जब dot com bubble peak पे था तब Nasdaq, जो की USA का एक stock index है, जैसे हमारे यापे Sensex और Nifty है उसकी value 5000 से उपर चली गई थी, जो की कम समय में बहुत तेज उच्छा लाया था और वही value October 2002, यानि की 2-2.5 साल के अंदर अंदर, almost 80% डाउन हो गई थी, करीब 78% डाउन हो गई थी 1139 पे उसका bottom आ गया था तो यहाँ पे उठते हैं दो सवाल, और खिर क्यों ये Nasdaq की value यानि की जितने भी stocks थे, उनकी value इतनी fast इतनी तेज बढ़ गई थी और दूसरा इतनी धढ़ाम से गिर भी कैसे गई, इन ही दोनों सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे, मैं इस वीडियो में थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे, इंट्रेस्टिंग होगा वीडियो बने रही है लेटेस्ट फाइनेस वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को प्रेस करके औल पे जरूर क्लिक कर लीजेगा जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और दोस्तों अगर आप स्टोक मार्केट या इंवेश्टमेट के बारे में अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिसस वॉलो कर सकते हैं की कोशिच करते हैं कि आख्र ये बबल डाट कॉम बबल बना कैसे था पहले अगर हम खाली bubble की बात करें तो ये stock market bubbles कैसे बनते हैं, crash कैसे होता है इसके उपर हमने एक detail वीडियो किया है, अगर आपने वो नहीं देखा तो उसको जरूर देख लीजे अब specifically अगर मैं dot com bubble की बात करूँ, तो यहाँ पे internet companies काफी ज़ादा आ गई थी 1990s के अंदर उनके अंदर बहुत excessive speculation होने लगा था, यानि की बहुत ज़ादा लोगों ने internet companies में invest करना शुरू कर दिया था इसकी वजह से dot com bubble बन गया था, और 99-2000 तक आते आते वो अपने peak पे चला गया, जैसे हमने बात करी कि NASDAQ की जो value थी वो 5000 क्रॉस कर गई थी, तो यह तो short में था dot com bubble, लेकिन यह start कैसे हुआ, 1989 में worldwide web की शुरूआत हुई, जिसे हम आज भी www कहते हैं short में, हर website को देखते हैं आपकी वो www से शुरूआत होती है उसकी और उसका end होता है dot com पे, तो यह जितनी भी dot com companies सी, यह 90s के अंदर बहुत सारी आई थी, 1991 में www यानि की worldwide web को public कर दिया गया, यानि की आम आदमी भी उसके अंदर सर्फ कर सकता था, और लोगों के लिए internet को user friendly बनाने के लिए लाया गया web browser, so 1993 में पहला web browser आया था जिसका नाम था mosaic और आज की डिट में तो बहुत सारे web browser हैं, जैसे की apple का safari हो गया, google का chrome हो गया, firefox का mozilla firefox हो गया, internet explorer हो गया, इस तरीके से आज भी बहुत सारे web browser popular हैं, so एक बर web browser public हो गया, उसके साथ साथ बहुत सारी internet companies आने लगी, लो वो कुछ हद तक गलत भी नहीं था, काफी सारे internet users तेजी से बढ़ रहे थे, 1995 में 16 million internet users थे, जो बढ़के 2000 तक 361 million हो गए, 22 गुना खाली 5 साल में, इस तरीके की जो business growth थी, पहले history में कभी नहीं देखी गई थी, so obviously और जादा companies आती जा रही थी, और जादा investors का interest बढ़ता चला जा रहा था, और dot com के बहुत सारे आज के date में भी survivor companies हैं, जैसे कि yahoo है, google है, amazon है, ebay है, ये उस जमाने के survivors हैं, लेकिन हर एक survivor company के पीछे कम से कम भी 5 casualties हैं, यानि कि कम से कम भी 5 companies bankrupt हुई, बंध हुई, so एक तरफ तो काफी सारी companies आ रही थी internet पे, दूसरी तरफ investors के वो capital gains tax भी बहुत जादा कम कर दिया था, so capital gains tax अगर कम लग रहा था, that means लोग और जादा invest कर सकते थे और उनके returns थोड़े better हो रहे थे, क्योंकि tax महाँ पे कम लग रहा था, so लोगों के हाथ में पैसा था, तो companies ने सोचा, बहुत सारी internet companies ने सोचा, क्यों ना stock market के अंदर अ 91% उपर चला गया था, May 99 में pets.com लिस्ट हुई थी, जिसका share 11$ पे लिस्ट हुआ था, और एक ही दिन में वो भी 70 से उपर चला गया था, इस तरीके की बहुत सारी tech companies के IPO's आ रहे थे, लोगों के पास भी पैसा था, तो वो सारा पैसा stocks के अंदर जा रहा था उस time में, यहू और eBay जैसी companies का merger plan हो रहा था, बड़ी बड़ी companies थी उस time पे यह, so companies का एकलौता मकसद था कि funds raise करे जाएं और उन funds को सारा advertising और marketing में खर्च किया जाए, operational profit आएं या ना आएं, products अच्छे बने या ना बने, उस पे किसी का ध्यान नहीं था, सारा ध्यान था, बस किसी तरीके स growth बढ़ाओ, so motto यही चलता था उस time पे, get large और get lost, यानि कि या तो बड़े बनो या फिर गायब हो जाओ, so सवाल यह उठता है कि आखिर यह जो bubble बना, यह किस तरीके से इतना जादा escalate हो गया, so यहाँ पर पहला reason है, too many companies chasing too few users, देखिए अभी मैंने आप से definitely कहा कि internet users बहु यहाँ पे इतनी सारी companies उन limited लोगों को ही chase कर रही थी, so यहाँ पे एक dream chase हो रहा था, कि यह 360 million का numbers 10 times हो जाएगा, बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि internet से यह सारी चीज़ें possible थी, लेकिन इतनी fast internet penetration नहीं हो रही थी, जितनी fast companies आती जा रही थी, दूसरा, यह जो सारी tech companies जा रही थी, इनकी valuation बहुत जादा बढ़ती चली जा रही थी, यहाँ पे कोई profit के numbers, जितने भी fundamentals की हम बात करते हैं, उनके ओपर किसी का ध्यान नहीं जा रहा था, सारा ध्यान जा रहा था कि company का कितना web traffic बढ़ता जा रहा है, कितने लोग उसके पर आते जा रहे हैं, traction की खाली number of users से हो रही थी, revenue और profit से किसी को कोई खास मतलब नहीं था, इसके अलावाद तीसरा reason, media ने भी इसको और fuel up कर दिया, media भी हर जगा, internet entrepreneurs, internet companies के बारे में ही बात कर रहा था, कि billionaires बन रहे हैं, millionaires बन रहे हैं, तो और जादा interest लोगों का create हो रहा था, एक तरफ तो entrepreneurs बह जैसे भी हो रहा था, और दूसरी तरफ ये जो companies पैसा raise कर रही थी, इनको वो spend कहां कर रही थी, या तो definitely advertising और खाली marketing में spend कर रही थी, product development में पैसा शायद कम खर्च हो रहा था, और दूसरी तरफ लैविश offices बन रहे थे, लैविश launch parties हो रही थी, employees को exotic vacations में भेजा जा रहा अगर हम यहाँ पे कुछ facts की बात करें तो 1999 में करीब 199 companies को analyze किया गया, जिनकी overall market capitalization यानि की overall value थी, वो 450 billion dollars से भी जादा थी, लेकिन उनके revenues और profit numbers कितने थे, उनकी total revenue 21 billion dollars थी और उनके cumulative losses 6 billion dollars से भी जादा थे सो ये तो हमें समझ में आगया कि आखिर ये bubble कैसे बना था, अब दूसरा सवाल उठता है, क्यों और जादा bubble ये बढ़ता ही नहीं चला गया, ये फटा क्यों आखिर ये bubble फट क्यों जाते हैं, इसको भी हम जानने की कोशिश करते हैं, सो आपको ध्यान होगा जो हमने stock market bubble and crashes वाला वीडियो किया था, उसके अंदर हमने बात करी थी, कि ये जितने भी bubbles बनते हैं, ये आखिर क्यों बनते हैं, क्योंकि market के अंदर money supply बहुत जादा हो जाता है, अब money supply जादा क्यों हो सकता है, क्योंकि interest rates कम कर देती है किसी वजह से government, या फिर money printing हो रही होती है, या फि tax cuts होते हैं, अगर tax cuts होते हैं, तो उस वजह से लोगों के हाथ में पैसा जादा आता है, वो पैसा फिर stock market के अंदर भी जाता है, तो ऐसा ही कुछ हुआ था 1990s के अंदर भी, जो 1995 में जो USA का fed है, जैसे हमारे या पे RBI है, USA के fed ने interest rates बहुत ही कम कर दिये थे, जो जो सारी liquidity यह थी extra पैसा था, यह 1995 से लेके 1999 तक काफी जादा कहानी चलती रही, यह बहुत जादा पैसा, stock market के अंदर जाता गया, specially dot com companies के अंदर जाता गया, यानि कि internet companies के अंदर जाता गया, लेकिन 1999 के अंदर दो बड़े changes हो गए, पहला तो 99 के अंदर आया Y2K bug, अब यह Y2K bug क्या जाती थी, लेकिन 2000 में वो 00 होने वाली थी, इसकी वजए से सारे computer programming के अंदर जितने भी software से उनके अंदर काफी बड़ा bug आ सकता था, इसका बहुत बड़ा डर हो गया था, पहला तो यह panic फैलने लगा market के अंदर, यानि कि investors के अंदर भी, दूसरा, 99 तक वो जो 1995 से interest rates बहु जोना शुरू हो गया, और इन दोनों खतरों की वजए से एक बड़ा sell-off हुआ March 2000 के अंदर, so 5000 points पे जो peak करा था NASDAQ धडाम से गिरा, और साथ में एक और news आई 13th March 2000 को की जपैन recession में इंटर कर गया है, so यह global sell-offs की वजए से NASDAQ के उपर भी बहुत ज़ादा pressure पढने लगा, अब यह तो हमें पता ही है कि जब एक बार sell-off शुरू होता है तो downward spiral के अंदर markets चली जाती है, देखें markets के अंदर क्या होता है, या तो boom जब आता है तो लोग excitement बहुत ज़ादा होती है लोगों के अंदर, दूसरी तरफ जब fear आता है तो fear भी बहुत ज़ादा हो जाता है, तो उस टाइम पर हर आदमी है सोचता है कि मैं किसी तरीके से अपना छोटा मोटा loss बुक करूँ या फिर profit बुक करूँ फटा-फट stock market से बाहर निकल जाओं, तो इस sell-off की वजए से और ज़्यादा selling बढ़ती चली गई, और दूसरी तरफ companies के उपर pressure बढ़ने लग गया, अब वो funds जो आ रहे थे, यानि कि investors का पैसा आ रहा था, अब वो available नहीं था, बहुत सारी companies को अब cash crunch महसूस होना शुरू हो गया, अब उनके पस कोई product तो था नहीं, कोई actual growth numbers तो दिखाने के लिए थे नहीं, और यहां growth numbers की बात हो रही है revenues में, तो revenues नहीं थी, कोई खास profits नहीं थे, तो काफी सारी companies यहां पे bankrupt होनी शुरू हो गई, अभी मैं आपसे दो particular cases की भी बात करूँ आ यहां पे, उसमें से एक तो है pets.com, जिसकी अभी हमने बात भी की कि उसका जो share था, वो 70 dollar cross कर गया था, वो अगले 9 महिने के अंदर अंदर, वो 19 cents का आ गया, उसके बा को ने ये भी सवाल उठाने शुरू कर दिये कि ये fundamentals आखिर strong नहीं है in tech companies के, यहां पे हम एक और classic example की बात करते है, web van की case study भी हम समझने की कुशिश करते है, web van एक online grocery store की तरह start हुआ था, जैसे आज के जमाने में growers है हमारे या पे या फिर big basket है, लेकिन आज के जमाने में ब electronics में भी आ गए, pet supplies के अंदर भी आ गए, kitchen supplies के अंदर भी आ गए, kids clothes के अंदर भी आ गए, तो इस तरीके के बहुत सारे products भी उन्होंने add कर लिए, अब generally कोई भी business शुरू होता है, तो वो कैसे होता है, देखिए आप पहले एक जगे पे अपना product को test करते हैं, वहां जो भी bear houses भी अपने ही बनाएंगे, यही सारे काम कर रहा था web van और साथ के साथ पैसा जादा से जादा उठाना, यह company 1996 में शुरू होई थी, काफी सारे venture capitalists ने इसके अंदर पैसा डाला था, करीब 396 million dollars इसके अंदर pump in हो चुके थे, उसके बाद 1999 के अंदर इसका IPO भी आया, जब उनने 375 million dollars raise करे, इनकी valuation peak पे 4.8 billion dollars हो गई थी उस time पे, और यह इतनी high valuation में revenues और profits के क्या numbers थे, revenue थी इनकी करीब 4 lakh dollars की और इनके losses थे करीब 50 million dollars के, so यहाँ पे definitely यहाँ भी किसी का ध्यान तो नहीं जा रहा था, दूसरा जो इनकी top management थी, including जो इनके founder थे, Lewis Borders, उन में से किस CG जो industry होती है, उसके अंदर generally margins बहुत कम होते हैं, single digit percentages में होते हैं, दूसरी तरफ आप जब इतना ज़्यादा पैसा कर रहे हैं, अपना tech build up कर रहे हैं, logic sticks में भी आप खुदी invest कर रहे हैं, wear houses भी अपने बना रहे हैं, trucks भी आप खुदी खरीद रहे हैं, तो इस तरीके के business के अंदर आपके margins नहीं बनेंगे, so जब इनका IPO आया था 99 में, उसके बाद जब इनका peak करा था stock, उस time पे इनके value जो थी stock की, वो करीब 25 डॉलर की हो गई थी, dot com bust के बाद, जून 2001 के अंदर इन्होंने bankruptcy फाइल कर दी थी, उनका जो stock की value आ गई थी, वो 0.06 डॉलर आ गई यानि कि खाली 6 cents, बहुत सारे newspapers जो एक तरफ 99 के पहले सारे dot com की चर्चा कर रहे थे कि बहुत अच्छे अच्छी, बड़ी बड़ी companies create हो रही है, उन्होंने एकदम से रुख बदल दिया, अब बात होने लग गई कि web van के साथ क्या कुछ गलत हो रहा था, हाला कि वो पहले नहीं दिख रहा था शायद, और फिर web van को सबसे बड़ा flop show बताया जाने लगा dot com का, so यह जो पूरा dot com bubble हुआ, उसके बाद बस्ट हुआ, इसके बाद आखिर क्या हुआ, काफी सारे executives थे जो city group, merrill lynch, इस तरीके के जो बड़े-बड़े banks के भी जो executives थे, उनके against case चलाए गए, क्योंकि वो गलत-गलत report चाप रहे थे, उनको पता था कि बहुत सारी companies के अंदर revenues नहीं है, अच्छे products नहीं है, profits भी नहीं है, loss making है, फिर भी लोगों को कहा जा रहा था कि आप यहाँ पर invest कीजे, क्योंकि उनको था खली अपने commission से मतलब, in fact, Goldman Sachs की एक employee की email भी leak हु टैक हुआ था, इसके कारण भी global markets के अंदर बहुत जादा selling off हुई, so markets जो थोड़ा बहुत recover करना शुरू भी कर रही थी, वो और जादा नीचे जाती गई, 2002 तक, in fact, ये नीचे ही जाती गई, तो जैसे हमने पहले बात करी, कि October 2002 में Nasdaq की value 1139 तक आ गई थी, और अगर हम क हो गए थे, या फिर छोटी companies को ओने पोने दाम पे बड़ी companies को बेच दिया गया था, 2001 से लेके 2004 तक, Silicon Valley यानि कि जितने भी ये सारी tech companies जो hire करती है, वहाँ पे करीब 2,00,000 jobs का loss हुआ था, so definitely ये काफी सारे negative aspects भी थे उस जमाने के, लेकिन कुछ positive aspects भी थे, so dot com bubble के बाद कु Definitely उस टाइम पे internet users बहुत कम थे, लेकिन आज के जमाने में internet तो हर किसी के phone में है, internet revolution हुआ, mobile revolution हुआ, इन बड़ी-बड़ी companies के अंदर और छोटी-छोटी companies निकली और उन से भी और बड़ी-बड़ी companies बन गई, so हमारे लिए यहाँ पे learning एक ही है, कि history repeat होती है, stock market के अंदर cycles हैं यह, हम यह नहीं कह रहे हैं कि हमेशा recession ही आता रहेगा, या फिर एकदम से हमेशा boom ही चलता रहेगा, यह हमें जरूर पता होना चाहिए, और जैसे कि हमने अपने पिछले वीडियो में बात करी थी, कि stock market, bubbles या फिर crashes का हम पता कैसे लगा सकते हैं, कुछ indicators को हम study कैसे कर सकते हैं, उस वीडियो को आप जरूर देख लिजेगा, so इस वीडियो में बस इतना ही, I am sure कि आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ learning जरूर हुई होगी, history के एक छोटे से chapter से, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो इसको like और share जरूर कीजिए, अपने friends और family members के साथ, उनसे भी यह history का एक important chapter, discuss कीजिए, share कीजिए, अगर आपके कुछ सुझाव हैं, इस वीडियो से related या channel से related, तो आप नीचे comment section में कर सकते हैं, और अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो नीचे से subscribe करके अपने phone में bell icon को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको latest finance video को notification मिल जाए, तो मिलते हैं अगले एक ऐसे informative वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशे की तरह खुश रहिए